जय माता दी दोस्तों, एक बार फिर से 23 जनवरी दिन मंगलवार। धनु राशि किस प्रकार का रहेगा आपका दिन? जब बुध आएँगे चंद्र के घर तो आ, आपका कोई सपना होगा पूरा। पैसा लौटकर आपके पास आएगा दोस्तों। प्रदोष व्रत और महादेव की कृपा से और हनुमान जी के कृपा से तमाम तरह की परेशानियों से मिलेगी आपको निजात दोस्तों। उससे पहले जानेंगे कि 23 जनवरी को बन रहे तिथि, नक्षत्र, शुभ योग, राहु काल इत्यादि के बारे में। अगर चैनल पर पहली बार है तो चैनल को सब्सक्राइब करके दैनिक राशिफल के लिए जुड़ जाए। चलिए जानते हैं। देखिए, पौष शुक्ल पक्ष की त्रयोदशी तेईस जनवरी दिन मंगलवार और इस दिन जो है आद्रा नक्षत्र का शुभ संयोग बनने जा रहा है और इंद्र योग के प्रभाव से हर कार्यों में सफलता यहाँ पर धनु राशि के जातकों को मिल रही है। इसके साथ ही एक अन्य योग बना हुआ है वेधृति योग और इसके साथ ही जनवरी तेईस राहु काल तीन बजकर इक्कीस मिनट पर चार बजकर बयालीस मिनट पर शुरू होगा। चंद्रमा जो है वो बुध ग्रह की राशि मिथुन में पूरा दिन संचरण करेंगे, जिसका प्रभाव बुध ग्रह का प्रभाव सभी राशियों पर देखने को मिलेगा। और चलिए जानते हैं अभिजीत मुहूर्त जो है वो बारह बजकर सोलह मिनट दोपहर के एक बजे तक रहेगा। अमृत काल सात बजकर उनचास मिनट सुबह नौ बजकर इकतीस मिनट तक रहेगा। ब्रह्म मुहूर्त की बात करूँ तो सुबह पाँच बजकर सैंतीस मिनट से छः बजकर पच्चीस मिनट तक रहेगा। और आपकी बात करूँ सर्वार्थ सिद्धि योग जो है छः बजकर पैंतालीस मिनट पर शुरू होगा और चार बजकर अट्ठावन मिनट पर शाम को खत्म हो जाएगा दोस्तों। ये शुभ योग बनेंगे जिसका प्रभाव आपकी दिनचर्या पर पड़ेगा। आपको जिस प्रकार सफलता ये, ये दिन दिलाने वाला है, धन दिलाने वाला है, एक तरफ आपको कुछ मानसिक चिंताएँ भी देने जा रहा है दोस्तों। चलिए जानते हैं इन, विस्तार से इस बारे में। दे धनु राशि के जातकों के लिए बुध ग्रह का जो बुध ग्रह का जो प्रभाव है वो व्यापार में काफ़ी अच्छा लाभ देता हुआ तेईस जनवरी को दिखाई दे रहा है। आपको व्यापार, रोजगार, करियर में नौकरी पेशा है, चाहे आप कोई भी कार्य करते हो, आपको काफ़ी अच्छी सफलता यहाँ पर बुध ग्रह दे रहे हैं, क्योंकि बुध ग्रह हमारे रोजगार, करियर, व्यापार के कारक माने जाते हैं। ऐसे में बुध ग्रह की कृपा आप पर बनती हुई दिखाई दे रही है। इसके साथ ही पारिवारिक जीवन की बात करूँ तो पारिवारिक जीवन काफ़ी सुखमय रहेगा। आज आ, का दिन आपके लिए आय और विवेक दोनों ही बजट बनाकर आप चलेंगे तो आपको फ़ायदा जरूर होगा। आपको बस थोड़ा सा ध्यान रखना है। कार्य क्षेत्र की बात करूँ तो अपनी मेहनत में कोई कसर आप नहीं छोड़ने वाले हो। बेजोड़ मेहनत करोगे और आपको तरक्की भी बेजोड़ मिलेगी दोस्तों। नौकरी में कार्यरत लोगों को कोई बात बुरी लग सकती है किसी अधिकारी की, आपसे किसी बात को लेकर वह नाराज भी हो सकते हैं। आपको किसी महत्वपूर्ण मामले में धैर्य बनाए रखना होगा। राजनीति में कार्यरत जो लोग हैं अपने सीनियर से बहुत ही संतुलित ढंग से बात करेंगे तो उनके लिए काफ़ी अच्छा रहेगा, नहीं तो समस्याएँ खड़ी हो सकती हैं। आपके कुछ बढ़ते खर्चों को लेकर आप परेशान रहेंगे, जिन पर आपको लगाम लगाने की कोशिश करनी चाहिए दोस्तों। देखिए, आमदनी तो आपकी मेहनत तो खूब रंग लाएगी, जिससे आप धन खूब कमाएँगे। धन अर्जित करने का दिन है, परंतु खर्चे भी अत्यधिक बढ़ने वाले हैं। ये आपकी मानसिक चिंता का कारण हो सकता है। इसके साथ ही कल के दिन आपको किसी भी दोस्त को पैसा नहीं देना चाहिए, उधार नहीं देना चाहिए, आपके लिए स्पेशल जो है सावधानी है। इसके साथ ही अगर आप दरिद्रता से या फिर अत्यधिक खर्च से परेशान हैं तो आपको मंगलवार के दिन हनुमान जी की शरण लेनी चाहिए।
किसी भी मिट्टी के बर्तन में, कोरा मिट्टी का बर्तन लीजिए छोटा, और उसमें बूंदी डालकर हनुमान जी को भोग लगाना शुरू कर दीजिए तुलसी के पत्तों के साथ या फिर मंजरी के साथ। देखिए फिर जीवन में किस प्रकार अद्भुत परिवर्तन होता है और जीवन में तमाम संकटों से आपको मुक्ति मिलनी शुरू हो जाएगी दोस्तों। इसके साथ अगर आप हनुमान जी को गुलाब का फूल अर्पित करते हैं तो जीवन में रुके हुए काम गति पकड़ेंगे। अगर आपके घर में मांगलिक कार्य नहीं हो रही तो उनमें बाधा आ रही थी तो वो बाधाएं हट जाएंगी और हनुमान जी की कृपा आप पर, आपके परिवार पर बनेगी। इसके साथ ही अनचाहे संकट से आपका और आप, आप आपका परिवार बचा रहेगा। कमेंट बॉक्स में जय श्री राम जरूर लिखिएगा दोस्तों। साथ ही कल प्रदोष व्रत का शुभ उपलक्ष्य भी है, तो संध्या के समय अगर शिवालय में जाकर आप, आप एक दीपक का दान करते हो तो आपके जीवन में महादेव और माँ गौरी की विशेष कृपा बरसेगी और जीवन में प्रेम बढ़ेगा, सौभाग्य बढ़ेगा दोस्तों, यकीन।